Dear learners welcome to my YouTube channel Dutta M S study में आप लोग का स्वागत है। चलिए आज हम लोग एक इंटरेस्टिंग नए चैप्टर शुरुआत करते हैं जो direct and Inverse वेरिएशन है। तो पहले हम लोग बात करेंगे, समझेंगे कि वेरिएशन क्या है। तो आइए आप लोग मेरे तरफ देखिए और बोर्ड पे आप लोग ध्यान दीजिए कि वेरिएशन क्या है। क्या है कि two quantities are said to be in variation if any increase or decrease in one quantity cause the increase or decrease in the other quantity. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जब हम लोग दो क्वांटिटी लेते हैं, जब एक क्वांटिटी का क्वांटिटी जब बढ़ता है तो उसके साथ साथ उसका रेट भी बढ़ता है या कॉस्ट भी बढ़ता है। तो ये हो गया वेरिएशन। यानी क्या होता है, जब मान के चलिए कि एक पेन का, यहां आप लोग देख लीजिए कि एक पेन है, वन पेन, इसका कॉस्ट है टेन रुपीज। क्या है? एक पेन का दाम है दस रुपया। तो फिर दो पेन आप खरीदने जाते हैं, दो पेन खरीदने जाते हैं तो इसका दाम लेता है ट्वेंटी रुपीज। फिर तीन पेन खरीदने जाते हैं तो इसका दाम हो जाता है थर्टी रुपीज। तो देखिए क्या होता है, ये है क्वांटिटी, यानी पहले एक पेन था, अमाउंट कितना हो गया दस, फिर क्वांटिटी बढ़ते गया टू, तो यहां भी अमाउंट बढ़ते गया, फिर क्वांटिटी बढ़ा तो अमाउंट भी बढ़ा। यानी क्वांटिटी बढ़ रहा है तो अमाउंट भी बढ़ रहा है, क्वांटिटी घट रहा है तो अमाउंट भी घट रहा है। तो इसी को हम लोग कहते हैं वेरिएशन, जिसको हिंदी में कहा जाता है विचरण। यानी यहां क्या है, यहां दो राशियों की तुलना की जाती है। ठीक है, कभी-कभी ऐसा होता है, आप लोग जानते हैं कि किसी काम को पूरा करने के लिए मान लीजिए सात आदमी, सेवन मैन क्या करता है, can do, can do a work, किसी काम को पूरा करता है चौदह दिन में, फोर्टीन डेज में। ठीक है, किसी काम को सेवन आदमी क्या करता है, किसी काम को पूरा करता है चौदह दिन में। अब मान के चलिए कि अगर सेवन आदमी की जगह अगर ज्यादा आदमी लगा दिया जाए तो क्या काम पूरा करने में ज्यादा समय लगेगा या कम लगेगा? ज्यादा समय नहीं लगेगा, कम ही समय लगेगा, क्योंकि जितना मैन का पावर बढ़ रहा है, फोर्स बढ़ रहा है, काम भी उतने कम दिन में कंप्लीट होगा। तो इसको जैसे आप से, सेवन मैन से हो गया, लेकिन अगर उसी जगह अगर सात आदमी की जगह अगर एक आदमी उसी काम को पूरा करता है तब क्या हो जाएगा, कितने दिन लगेगा, ज्यादा दिन लगेगा, इतना दिन लग जाएगा। यानी एक आदमी का मतलब क्या हो गया कि उसका जो फोर्स है, पावर है, वो कम है, इसीलिए उसको ज्यादा दिन लगेगा। कभी-कभार ऐसा होता है कि आप एक गाड़ी आपका फिक्स्ड स्पीड में चल रहा है और यहां से मान के चलिए कि वो कहां से जा रहा है, वो कलकत्ता से दिल्ली जा रहा है। तो कलकत्ता से दिल्ली जाने में उसको जितना समय लगेगा, दूसरे गाड़ी का स्पीड भी अगर फिक्स है तो हो सकता है कि उस गाड़ी को जाने में समय क्या होगा, अधिक लगेगा। कभी कम लगता है, कभी ज़्यादा लगता है। यानी क्या होता है, एक क्वांटिटी के साथ दूसरे का रिलेशन होता है। इसीलिए कहा गया है कि two quantities are said to be in variation. Variation में तभी कहा जाएगा, क्या होगा कि if any increase, हो सकता है कि कोई बढ़ रहा है तो कोई यहाँ डिक्रीज हो रहा है, या कोई यहाँ डिक्रीज हो रहा है तो कोई बढ़ रहा है, या इंक्रीज हो रहा है तो इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है तो डिक्रीज हो रहा है। यही है वेरिएशन। उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे। फिर भी और एक बार इसको देख लीजिए कि मान के चलिए कि फाइव बैग्स है, ठीक है, इस बैग्स का वेट है पचास किलो, फाइव बैग्स का वेट कितना है पचास किलो। फिर टेन बैग्स होगा तो इसका वेट कितना हो जाएगा, हंड्रेड केजी हो जाएगा। यानी क्या हो रहा है, बैग की संख्या बढ़ रहा है तो वेट भी उसका बढ़ रहा है। तो यही हो गया वेरिएशन, यानी इधर भी इंक्रीज तो इधर भी इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, इसी को कहते हैं वेरिएशन। तो फिर हम लोग क्या करेंगे, अब आगे देखेंगे कि वेरिएशन कितने प्रकार के हैं। अब हम लोग वेरिएशन की टाइप्स पर विचार करते हैं कि वेरिएशन का टाइप्स क्या है। वेरिएशन टाइप्स दो प्रकार के हैं, direct variation, Inverse variation. यानी Direct मतलब हो गया सीधा, Inverse मतलब हो गया प्रतिलोम, ठीक है। तो यहां है direct variation. Two quantities are said to have direct variation if the increase in one quantity causes an increase in the other and decrease in the in one quantity cause a decrease in the other. यानी दो का जो रिलेशन है वो एक के साथ दूसरे का Direct रिलेशन है, यानी क्वांटिटी बढ़ेगा तो उसके साथ कॉस्ट भी बढ़ेगा, ज्यादा आदमी हम लगाएंगे काम में तो काम भी ज्यादा होगा, ठीक है। तो यही हो गया, कम क्वांटिटी घटाएंगे तो उसका कॉस्ट भी घटेगा। बैंक में मनी डिपॉजिट करेंगे तो ज़्यादा मनी डिपॉजिट करेंगे, ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा, मनी कम डिपॉजिट करेंगे कम इंटरेस्ट आएगा। तो यही हो गया Direct वेरिएशन। अब हम लोग Inverse वेरिएशन पर बात करते हैं। Inverse वेरिएशन क्या है कि two quantities are said to vary inversely, यानी यहां क्या होगा, दो क्वांटिटी का वेरिएशन जो होगा वो Inverse होगा, यानी उल्टा होगा। एक अगर इंक्रीज होगा तो दूसरा डिक्रीज होगा, दूसरा अगर इंक्रीज होगा तो पहला डिक्रीज होगा, यानी Inverse होगा। पहले में क्या था, Direct में क्या था, दोनों बढ़ रहा था, दोनों घट रहा था। यहां क्या होगा, एक बढ़ेगा दूसरा घटेगा, दूसरा बढ़ेगा तो पहला घटेगा। यानी two quantities are said to vary inversely if any increase कोई अगर एक बढ़ता है, one quantity decrease the other, यानी दूसरा डिक्रीज होगा। And decrease in one quantity increase the second quantity या अदर क्वांटिटी, यानी दूसरा क्या होगा, एक अगर घटेगा तो दूसरा बढ़ेगा। तो इसी के आधार पर हमारे लाइफ में, दैनंदिन जीवन में हम लोग बहुत सारा क्वेश्चन का क्या करते हैं, फेस करते हैं। तो वो क्वेश्चन को दो मेथड यानी यूनिटरी मेथड से भी हम लोग सॉल्व कर सकते हैं और यहाँ Direct और Inverse वेरिएशन में हम लोग रेशियो के रूप में भी उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में Direct वेरिएशन को अलग से समझेंगे, बहुत सारे एग्जाम्पल के सहारे, और Inverse वेरिएशन को भी समझेंगे। और एक वन बाय वन वीडियो में हम लोग क्या करते जाएंगे, प्रॉब्लम को सॉल्व करते जाएंगे, कैसे सॉल्व करना है। ठीक है, आज इतना ही, फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में।